इंडिया, क्या है इंडिया? आप इंडिया को क्यूं जानते हैं? क्या आप बस इंडिया को? इसलिक जानते हैं क्योंकि दुनिया में सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, 2nd largest populous country है पूरी दुनिया में, या फिर 7th largest country है by area लेकिन इसकी अलावा भी इंडिया में ऐसे बहूत कुछ है जो हमें जानने चाहिए और सबसे बड़ा सवाल कि इन सब खूबियों के बहुजूर भी इंडिया में इतनी एबिलेटी है कि यह आने वाले समय में नेक्स सुपर पावर बन सके तो चलिए जानते हैं एक एक करके हम समझेंगे कि इंडिया इन सब चीजों के अलावा भी ऐ मुझा है वह इककोनॉमिक के द्रिष्टी से हो या फिर मिलिटरी के द्रिष्टी से लेकिन आज की समय में अगर हम सूपर पावर के गिन्ती करते हैं तो उसमें अमेरिका नंबर वन पर आता है चाइना फिर बाख युइ बहुत सारे देश आते हैं लेकिन EU पहले कुछ आक जो की 3 trillion की economy के साथ इस rank में था लेकिन भारत की जो GDP है 2015 के अगर आकड़े की बात करें तो दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाले GDP है यानि की हर साल लगबग GDP का 5% fastest growing economy है अब अब समझ सकते हैं कि भारत की economy कितनी तेजी से बढ़ रही है कि हम थोड़ा सा भारत की location की बात कर लेते हैं जैसा कि आपको पता होगा भारत South Asia का एक छोटा सा देश है जो तीन तरफ से समंदर से घिरा है और यही बात इसको और भी खास बनाती है यानि कि भारत का Indo-Pacific region में या Indo-Notion में या Arabian Ocean में अपना एक दबदबा है जो कि Asia में power को balance करने में मदद करता है लेकिन अगर देखा जाए तो भारत के आसपा सिफ चाइन ही एक ऐसा देश है जो इंडिया को टकर दे सकता है और जाइसी बात है इंडिया का चाइना से उतनी तो नहीं बनती जितनी बननी चाहिए इस वज़े से भारत और चाइना में आए दिन कोई न कोई विवाद देखने को मिलता है लेकिन अच्छी बात ये है कि इंडिया को बहुत सारे friendly countries का support है जैसे कि US, Japan, Australia जो कि चाइना को मिलकर counter करने में सच्छम है इन सब चीजों के अलावई भारत में बहुत कुछ परिवर्तन हुआ है अब चाहे वो GDP के मामले में हो या फिर population के मामले में आपको ये बात जान लेना चाहिए कि 1991 से लेकर 2019 तक भारत का जो GDP का purchasing power parity है वो लगभग 772% बढ़ा है यही population में भी काफी ब्रिद्धी हुई है 1960 से लेकर 2011 तक भारत का जो population है वो लगभग 209% बढ़ा है यानि कि बहुत तेजी से population भी बढ़ा है लेकिन अच्छी बात यह है कि भारत की जितनी भी population है उनमें यंग लोगों की संख्या जादा है यानि कि यंगर्स की जबकि वहीं European countries में यंगर्स की संख्या बहुत कम है और एक डेटा तो यह भी बताता है कि 2030 तक चाहे वो अमेरिका हो जापान हो रूस हो चाइना हो फ्रांस हो इनमें यंगर्स की संख्या बहुत कम होगी यानि कि यहाँ पर जितने भी लोग है जादा तर 35 साल से उपन है जबकि इंडिया में ऐसा नहीं है इंडिया में 50% आबादी ऐसी है जिसकी उम्र मातर 24 साल है जबकि 65% आबादी ऐसी है जिसकी उम्र 35 वर्स है आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर लेबर फोर्स कितना यंग है जब कि यह बागी कंट्रीज में ऐसा नहीं है यही बात इंडिया को यंग और बहुत खास बनाती है क्योंकि इन खूबियों की वज़र से इंडिया में पोटेंसियल बहुत जादा है जो कि बागी किसी यूरोपि पर तो जरूर दिखेगा एक डेटा तो यह भी कहता है कि दो हजर पचास आते आते इंडिया की जो पीपी है वह अमेरिका को भी पीछे छोड़ देगी यानि कि इंडिया की पर्चेसिंग पावर पैरिटी लगबग 33 ट्रिलियन की हो जाएगी और पूरी दुनिया में ये दूसरा होगा यानि कि नंबर वन पर फिर भी चाइना रहेगा और उम्मीद तो यही है कि आने वाले समय में इंडिया इसको चाइना को भी पीछे कर दे कहां सब कुछ अच्छा हो रहा है पोपलेशन बढ़ रही है जो कि एक चिंता कभी से है लेकिन फिर भी लेबर फर्स की बात करें तो यह अच्छी बात है और जीडिपी में इजाफा हो रहा तो भला ऐसे कैसे हो सकता है कि हमारी देसका इंफ्रास्ट्रक्चर पीछे रह ज जीटी रोड्स बन रहे हैं और भी नजाने क्या क्या बन रहे हैं जो कि इंडिया को सुपर पावर की रेस मिले जाने के लिए काफी हैं इसके अलावा भी इंडिया एक सेक्टर में और ज्यादा भेनत कर रहा हुआ है हमारा डिफेंस आपको पता होगा कि हमारा डिफेंस प भारत को जो डिफेंस बजट है वह पूरी GDP का लगबर 2.5% है और आपको जानकर अच्छा लगेगा कि भारत आज के समय में अपने डिफेंस उपकरणों के लिए आत्मन निर्भर बनने की दिशा में भी काम कर रहा है जो कि इसको सूपर पावर तो जरूर मनाएगा जब हम ड डिफेंस बजट दुनिया में इस समय तीसरे नंबर पर है हलाकि डिफेंस के अलामा भी इंडिया ने बहुत से चीजों पर काम किया है जैसे कि ओ एजुकेशन हो आपको पता होगा कि इंडिया पिछले कुछ दसकों से अपने एजुकेशन सिस्टम को बहतर बनाने में लग पूरी दुनिया में बिखरे रहते हैं और अच्छी बात यह है यह पूरी दुनिया में रहते ज़रूर है लेकिन इनकी हालत बागी लोगों से भेतर होती है कहने का मतलब यह है कि बड़ी-बड़ी कंपणियों में CEO's भी इंडियन्स हैं या फिर किसी ऐसी कंपणियों की आप बात कर लिए जिसमें अच्छी-अच्छी पोश्ट पिचा है लगे हाथ यह भी बात कर लेते हैं कि आखिर इंडियन्स जो बाहर रहते हैं उनसे हमें और क्या-क्या फाइदा होता है भारत सरकार भी चाहती है कि हमारे इंडियन्स में लोग हर तरह की भासा आइसी के पड़ें आपको चानकर आशेर होगा कि इंडियन्स पोपलेशन ऐसी है जो दुनिया में नंबर वन पर है इंगलिस बोलने और समझने के मामले में अगर फ्लुएंट इंगलिस की बात करें तो इंडियन्स पोपलेशन सेकेंड नंबर पर आती है पूरी दुनिया में आफ्टर यू के जो की फ्लुएंट इंगलिस बोलती है अब आप समझ सकते हैं कि भारत की अपनी भासा तो हिंडी है लेकिन भारतियों की जो पकड़ है इंगलिस को कितनी अच्छी है लेकिन इसके अलाव में भारत में बहुत सारे भासाओं पर जोड़ दिया जाता है चा होने वाले समय में लेंग्वेज की बैरियर हमारे साथ तो नहीं होने वाली और अगर सुपर पावर बनना है तो दुनिया भर के लोगों से कनेक्ट तो होना ही पड़ेगा चाहे वो सोसल हो या इकनोमेक ग्रिष्टी से और ऐसे में इंडियन्स का तो कोई जवाब नहीं है आप जहां जाए आपको हर पांचव बेक्ती इंडियन्स मिलेगा और हो सकता है कि वो आपकी जुबान भी बोलता हो चलिए आप बात कर लेते हैं पॉलिटिकल फैक्टर की देखिए दुनिया में बहुत सारे देश नहीं और जानतर देश नहीं वो सांती प्री है यानि कि इतनी बड़ी population को साथ रखता है और फिर भी democratic है इस खुभी के वज़े से दुनिया की और भी जो सांती प्रीय देश है भारत पर पर एक तो भरोसा करते हैं और भारत के साथ democratic district से connect होने की कोसिस करते हैं और यह उनको connect होने में मदद भी करता है यही कारण है कि भारत बहु कि मदद करेगा अगर हम बात पॉलिटिकल करी रहे हैं तो उसके उसी के साथ यह भी बात कर लेते हैं कि भारत का अपने पडूसी ऑसे कैसा रिल Skillsन है अगर हम अपने पडूसी सब्सक्राइब नहीं करना नहीं का रिश्ता अपने दुस्मनों के साथ या जधा गांड़ के ते आपके पास पैसा होना बहुत जरूरी है और यहीा बात दुनिया कि जब बागी देश देखते हैं कि भारत अपने इनेमी कंट्रीज के साथ कीस तरसे बेहव कर रहा है तो हम पर ज्यादा बिलीव करते हैं और फिर यी बिलीव का नतीजा है कि हमें वो सारी टेक्नोजीज भी कई बार मिल जाती हैं जूकि साथ किसी और चाथ कंट्रीज को देने से पहले वो 10 बार सोशती होंगी अब चाहे वो अमेर्का हो या फिर इसरेल हो एफिर ऐस्या हो ठॉस्ट फैक्टर तो सांगी होकी को बाद कि आपको संक्बूरन पता ही होगा कि भारत में लीडिंग कंट्रीज में सेoupτα पर आता है लेकिन सेठी के आपको एकंटर और बताते एसिया में अगर बात करें तो तीसरी ऐसी कंट्री जिसने खुद के दम पर बनाया हुआ सेटलाइट लॉंच किया है आफ्टर जापान और चाइना यानि कि भारत का चाहे वो एसिया में हो या वर्ल लेवल पर हो टेकनोलोजी और साइंस के मामले में तो कोई जवाब ही नही करते हैं यहां तक की नासा में भारत के बहुत सारे स्चिस्ट काम करते हैं अब भारत के साइस और टेक्नोलोजी का जो दबदबा है वो तो समझी गए होगे अच्छकी सोचने की जरूवत है कि देखिये आने वाले समय में दुनिया में फॉसिल फ्यूल प्राड का तो जमा आने वाला जो समय है वो fossil fuel का तो बिल्कुल भी नहीं है हम कह सकते हैं कि आने वाला समय या तो nuclear energy का होगा या फिर renewable energy का होगा या फिर fusion energy का होगा और आपको जानकर अच्छा लगेगे कि भारत जीस एरिया में पढ़ता है यानि कि हम sunny tropical बेल्ट की बात कर रहे हैं जहां पर fossil fuel से रहात दिला सकती हैं और fossil fuel पे dependency अगर भारत की खतम हो जाती है तो समय लीजे भारत का बहुत सारा पैसा बाहर जाने से बच जाएगा देखिए हमने जहां बहुत सारे अलग-अलग sectors की बात की वहां पर हम tourism को भूल नहीं सकते हैं अगर हम आपके मोटी मोटा एक आइडिया बताएं तो 2005 में भारत में लगभग 3.9 मिलियन टूरिस्ट आये थे और अगर टूरिस्ट आते हैं तो यहां रुकते भी हैं और मेडिकल टूरिजम जो कि इंडिया में बहुत अच्छा है एक आखड़ा तो यह भी कहती है कि भारत में हर साल लगभग 1.5 मेडिकल टूरिस्ट आते हैं और यह आखड़ा हर साल 15% के हिसाब से बढ़ रहा है यानि कि आख समझ सकते हैं कि जब टूरिजम के लिए लोग आत हैं पर अब तक हमने बहुत सारी चीजों के बारे में बात की लेकिन एक चीज ऐसी है जिसको सुनकर आपको अच्छा लगेगा वह है मिलिटरी के बारे में देखिए अपने देश की सुलक्षा करना हर किसी का करतव्य बनता है आप चाहे एकनोमिकली कितना भी स्ट्रॉंग बन जाइए सोसली कितना भी अच्छा बन जाइए लेकिन अगर आप डिफेंस के मामले में पीछे हैं तो कोई भी देश आपको जब चाहे तब तमाचा मार के भाग जाएगा हाला कि इस मामले में भी भारत काफी अच्छा है दुनिया के तीसरी सबसे बड़ी मिलिटरी भा बात करें तो उसमें भारत नंबर वन पर है वहीं पैरा मिलिटरी की फोर्स की बात करें तो भारत दूसरे नंबर पर है यानि कि हमारी जो मिलिटरी है वो किसी से कम तो नहीं है और अगर हमें सूपर पावर बनना है तो अपने मिलिटरी को तो मजबूत रखना ही हैं तो उसमें हमारे नुक्लियर पावर मारी मदद तो जरूर करेंगे और कोई देश सूपर पावर बने के अधाप देख रहा हो और उसके पास नुक्लियर वेपन ना हो आज के जमाने में ऐसा हो नहीं सकता वरना कोई भी देश आपको आख दिखा सकता है जैसे कि माल लीज का नजारा आप इस समय यूक्रेयन और रसिया में देख सकते हैं तो इसका मतलब ये है कि आने वाले समय में भारत को वो सारी चीजे मिलिटरी की तौर पर सपोर्ट कर रही है जो कि एक सुपर पावर बनने के लिए जरूरी होती है और अगर देखा जाए तो ये सारी खुविया भारत को बहुत मजबूत बनाती है और जहां तक बात रही सुपर पावर बनने की तो कोई भी देश इन खुवियों के बिना सुपर पावर तो नहीं बन सकता है फिलाल आप क्या मानते हैं कि भारत क्या सुपर पावर आने वाले समय में बन जाएगा या नहीं बन पाएगा या आप अपने कुछ राय देना चाहते है था हमें कमेंट करके जूरू बताएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद